हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस, आज मैं आप लोग को सिखाने वाला हूँ कि angel one app पे आप लोगों को ट्रेडिंग कैसे करना है और साथ ही साथ अपना ब्रेकेट ऑर्डर कैसे लगाना है। ओके, ब्रेकेट ऑर्डर में क्या होता है, आपका मनपसंद ऑर्डर लगता है, आपका Stop loss order लगता है और आपका Target order तीनों एक साथ एक ही टाइम पे मार्केट में प्लेस हो जाता है। ओके, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है। ये फीचर का यूज़ आप लोग को करना ही चाहिए। ओके, और दूसरी चीज़, अगर आप लोग angel one app से अभी तक अपना डीमैट अकाउंट ओपन नहीं कराए हैं तो आप जाइए मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे और वहाँ आपको लिंक मिल जाएगा। लिंक क्लिक करिए, अकाउंट ओपन करिए और angel one app से अपना ट्रेडिंग का जर्नी स्टार्ट करिए। ओके, तो अब मैं ये मान करके चलता हूँ कि आप लोग angel one app से अपना डीमैट अकाउंट ओपन करा चुके हैं। अब आप लोग यहाँ से ट्रेडिंग करने के लिए एकदम रेडी हैं और ब्रेकेट ऑर्डर लगाने के लिए भी एकदम रेडी हैं। ओके, तो गाइस, जैसे ही आप लोग अपने ऐप को लॉगिन करते हैं, आप लोगों को कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है, जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। ओके, अब आपको क्या करना है, एक स्टॉक सर्च करना है। तो वो सर्च कहाँ पे है, तो वो सर्च बार आपको ये टॉप पे मिलेगा, कॉर्नर पे। तो ये सर्च बार के ऑप्शंस को आप लोग को सिंपल क्लिक कर देना है। तो ये हमने सिंपल सर्च बार के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया। सर्च बार के ऑप्शंस को क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कंपनी का एक ऑप्शन आएगा, है ना, सर्च फॉर अ कंपनी और ए स्टॉक, है ना। तो आप किसी भी स्टॉक या किसी भी कंपनी को आप यहाँ सर्च कर सकते हैं। तो अभी हम ये ब्रेकेट ऑर्डर जो है ना, हम लगाना चाहते हैं कैनरा बैंक पे। ओके, तो हम सिंपल कैनरा बैंक सर्च कर देंगे। और ध्यान रखिएगा, यही प्रोसेस जो है ना आपको ऑप्शंस पे भी अप्लाई होगा, इक्विटी, डेरिवेटिव, कमोडिटी सारे मार्केट पे अप्लाई होता है। ठीक है, तो ये हमने कैनरा बैंक सर्च किया और ये जो आपका पहले नंबर का कंपनी आएगा, इसी को आपको सिंपल क्लिक कर देना है। तो हमने सिंपल इसको क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद आपको नीचे पे बाय और सेल का ऑप्शन आप लोग को दिखाई देगा। तो बाय के ऑप्शंस को आप तब क्लिक करेंगे जब मार्केट आपका ऊपर जा रही है, सेल के ऑप्शंस को आप तब क्लिक करेंगे जब मार्केट आपका नीचे गिर रही है। ओके, तो अभी हमको ऐसा लगता है मार्केट हमारा ऊपर जाना चाहती है, तो हम क्या करेंगे, सिंपल ये बाय के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे। तो ये हमने बाय के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया। बाय के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। टॉप पे आपको इंट्राडे का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो यहाँ पे आपको इंट्राडे सेलेक्ट करना है। नंबर ऑफ शेयर्स, आप यहाँ अपना क्वांटिटी या शेयर्स ऐड कर सकते हैं। तो अभी हम चीज़ें सीख रहे हैं, इसलिए हम सिंपल एक क्वांटिटी या एक शेयर के साथ हम ट्रेड करने के लिए जाएंगे। उसके बाद आपको ये स्मार्ट ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक करना है। ठीक है, स्मार्ट ऑर्डर, तो ये हमने स्मार्ट ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया और हल्का सा बैक करना है। और ये आप देख पा रहे हैं आपके पास रोबो ऑर्डर का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, रोबो ऑर्डर के ऑप्शंस को आप क्लिक करेंगे तो आपके पास Stop loss order और Target order का ऑप्शंस ओपन हो जाएगा। तो ये हमने रोबो ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया। ये जैसे ही हमने रोबो ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक किया, यहाँ देख पा रहे हैं आप Stop loss order और यहाँ आपका Target order का ऑप्शंस ओपन हो गया।
ठीक है, और हल्का सा बैक करेंगे और तो देखेंगे आपका यहाँ प्राइस का ऑप्शन भी ओपन हो चुका है। ये प्राइस, ये आपका Stop loss order, ये आपका Target order. ठीक है, तो आपका ये मनपसंद Order रहेगा, आप अपने प्राइस पे एंट्री करेंगे, आपका अपना Stop loss order रहेगा, आपका अपना Target order रहेगा। ये तीनों आपको ऐड करना है मार्केट पे। ठीक है, और यहाँ पे आपको लिमिट सेलेक्ट करना है। Market order पे आप ब्रैकेट Order का यूज़ नहीं कर सकते, आप लिमिट Order पे ब्रैकेट Order का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ नंबर ऑफ शेयर आप अपना क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। ठीक है, हम्म। तो अभी मार्केट का प्राइस क्या चल रहा है? मार्केट का प्राइस चल रहा है एक सौ सात रुपया तिरपन पैसे, एक सौ सात रुपया पचास पैसे समथिंग चल रहा है। अभी हमको लगता है यार ये प्राइस कुछ ज़्यादा है, है ना। हम अपने प्राइस पे एंट्री करेंगे तो हम यहाँ अपना प्राइस ऐड कर देंगे एक सौ छः रुपये। हम लगभग लगभग एक रुपये नीचे से एंट्री करना चाहते हैं। ठीक है, तो ये हमने एक सौ छः ऐड कर दिया, यानी कि हम अपने प्राइस पे क्या कर रहे हैं, हम अपने प्राइस पे एंट्री कर रहे हैं। ये मार्केट का प्राइस है, ये हमारा प्राइस है, हम अपने प्राइस पे एंट्री कर रहे हैं और जिस रेंज पे हम एंट्री कर रहे हैं वहाँ से हम दो रुपये नीचे अपना Stop loss order लगाना चाहते हैं, यानी कि एक सौ चार रुपये के रेंज पे हम अपना Stop loss order लगाना चाहते हैं। तो ये हमने अपना एक सौ चार ऐड कर दिया। उसके बाद ये टारगेट प्राइस, हम लगभग लगभग दो रुपये नीचे अपना Stop loss order लगाए हैं तो चार रुपये ऊपर हमारा टारगेट रहेगा। तो हम कौन से रेंज पर अपना टारगेट लगा देंगे, एक सौ दस रुपये के रेंज पे हम अपना Target order लगा देंगे। ठीक है, आपको समझ आया। ये हमारा एंट्री प्राइस है, हम एक सौ छः रुपये के रेंज पे एंट्री कर रहे हैं। वहाँ से हम लगभग दो रुपये नीचे अपना Stop loss order लगा दिए, वहाँ से चार रुपये ऊपर हम अपना Target order लगा दिए। और मार्केट का प्राइस ये है, ये नीचे गिर के एक सौ छः रुपये के रेंज पे आएगा तो हमारा ये Order लग जाएगा मार्केट में, साथ ही साथ आपका Stop loss order लग जाएगा, साथ ही साथ आपका Target order मार्केट पे लग जाएगा। तो ये काफ़ी कमाल का फीचर है, काफ़ी कमाल का प्रोडक्ट है, इसका यूज़ आप लोग को करना चाहिए। ठीक है, अब आप लोग को क्या करना है, सिंपल प्लेस बाई Order के ऑप्शन को क्लिक कर देना है, आपका Order मार्केट में प्लेस हो जाएगा। तो ये हमने simple place by order and confirm के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया। ये आप देख पा रहे हैं आपका Order जो है यहाँ ऑर्डर्स पे शो कर रहा है। ठीक है, पोजीशंस पे अभी आपका Order प्लेस नहीं हुआ होगा, मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देख पा रहे हैं पोजीशंस पे कोई भी आपका Order नहीं चल रहा है, अभी ऑर्डर्स पे आपका ये Order शो कर रहा है। ये आप देख पा रहे हैं, आप रोबो Order लगाए हैं मार्केट पे, आप एक सौ छह रुपये के रेंज पे एंट्री करना चाहते हैं। ठीक है, और अभी मार्केट का प्राइस चल रहा है एक सौ सात रुपये सैंतालीस पैसा। अब समझिए ये काम कैसे करेगा। अभी मार्केट का प्राइस क्या चल रहा है एक सौ सात रुपया पचास पैसे। हमने कौन से रेंज पे एंट्री करना है, हमको एक सौ छह रुपये के रेंज पे एंट्री करना है। तो ये प्राइस जो है नीचे गिर के एक सौ छह रुपये के रेंज पे आएगा, तो ये Order हमारा एक्टिवेट हो जाएगा और साथ ही साथ हमारा Stop loss order लग जाएगा और हमारा Target order लग जाएगा।
साथ ही साथ तुरंत, आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। और वो आप सेट कर चुके हैं, Stop loss order आपका 104 के रेंज पे है और आपका Target order 110 रुपए के रेंज पे है, ठीक है। तो इस टाइप से आप लोग रोबो Order का यूज़ करेंगे। यहाँ आपका मनपसंद लगता है Order और आपका Stop loss order लगता है, आपका Target order लगता है। तो ये काफ़ी कमाल का ये फीचर है, इसका यूज़ आप लोग को करना चाहिए, ठीक है। और आपको ऐसा लगता है यार आज मेरे रेंज पे मार्केट आने वाला नहीं है, आप समझ पा रहे हैं, ये आपका प्राइस है, है ना, और ये आपका मार्केट प्राइस है। अब ये मार्केट प्राइस जो है एक सौ छह रुपये के रेंज पे आएगा तभी आपका ये Order एक्टिवेट होगा, अगर नहीं आएगा तो आपका Order दिन भर नहीं लगेगा, ठीक है। तो आप एक घंटा वेट किए, दो घंटा वेट किए, आपके रेंज पे मार्केट आया ही नहीं, तो आप अपने Order को कैंसिल भी कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे, तो जो सिंपल ये आप रोबो Order लगाया ना, इसी को आपको सिंपल क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ये कैंसिल Order के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है एंड यस के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। ये आप देख पा रहे हैं आपका रोबो Order कैंसिल हो गया, ठीक है। तो इस टाइप से आप अपना रोबो Order का यूज़ करेंगे, काफ़ी आसान है और इसका यूज़ मैं भी करता हूँ, इसका यूज़ आप लोग को भी करना चाहिए, ओके। और गाइस कुछ भी क्वेरी हुआ तो आप लोग कमेंट बॉक्स पे कमेंट करिएगा, मैं आप लोग को और एक्सप्लेन करूंगा और अच्छे से चीज़ें समझाने की कोशिश करूंगा, ओके। तो गाइस मैं इसी टाइप के वीडियोस बनाते रहता हूं और अगर आप लोग इस टाइप के वीडियोस देखते हैं तो हमारे चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब करें, ओके। चलिए बाय बाय, टेक केयर, नए वीडियो पे मिलते हैं जल्दी ही, तब तक के लिए बाय।